मैं प्रशान्त लूप मैं एक सिरामिक इंजिनेर हूँ जैसे चैनल का नामे Simply about the tiles तो हमेशा कोशिश रहेगा simple way में आपको टैलों के बारे में कुछ information देता रहूँ आज मैं आपको इस वीडिये में क्या टैलों को लगाना suitable रहेगा कि मार्बल को लगाना उसके बारे में आपको थोड़ा सा ब्रीफ करने के लिए कोशिश करूँगा तोपिक को शुरुबात करने से पहले आपको एक बात क्लियर करने के लिए कोशिश करूँगा natural marble जो होता है वो हमें naturally मिलता है और जो टैलों होते हैं वो manmade होता है तो जब भी हम लोग को कुछ भी naturally मिलता है या तो हम लोग उसको बनाते है manmade बनता है तो हमेशों उसमें कुछ limitations आ जाते है तो अगर आप टैलों को लगाऊगा तो marble को लगाऊगे तो आपको क्या के advantageous रहेगा और क्या के limitations रहेगा क्योंकि अगर मैं disadvantage भोलूँगा फिर्म्स तो बिल्कुल एक गलात बड़ हो जाएगा तो आज मैं आपको इस वीडियो में brief करने के लिए कोशिश करूँगा कि देखें दोनों का कुछ advantages है दोनों का भी कुछ limitations है तो tailor लगाएंगे तो marble लगाएंगे तो आपको क्या advantages रहेगा साथ में क्या limitations आपको रहेगा उसके बारे मैं आपको थोड़ा सा brief करने के लिए कोशिश करूँगा अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe किया नए फिर्म्स तो मेरे चैनल को subscribe करिए ताकि मैं जब भी प्लस पॉइंट्स और उसको limitations के बारे में comparison वेज आपको बताने के लिए कोशिश करूँगा पहले देखे friends अगर हम लोग अगर टाइलों को लगाने के लिए जाएंगे अगर instead of marble तो आपको क्या क्या advantages रहेगा और क्या आपको limitations होगा आपको मैं उसके बारे में पहले आपको brief करूँगा टाइलों के अगर मैं बात करूँगा तो टाइलों में अलग-अलग टाइप के category के टाइल है जैसे नानो हो गया double charge हो गया जीवीटी पीजीवीटी फुल बोडी काफी यह number of अलग-अलग के टाइल ले टाइल इंडेस्ट्री में आपको मार्केट में मिल जाएगा एक section जो होता है PGVT करकी मतलब polished glazed vitrified टाइल जो पीजीवीटी टाइल होता है वो इसमें जितने भी डिजैन्स आते अगर आपको 100 डिजैन्स रहेगा तो 100 डिजैन्स आपको marble type के prints के ही designs आपको मिलेगा तेकि PGVT का जो एक section होता है उसमें आपको जितने भी designs मिलेगा there a repliq of Italian marble जो भी marble में आपको designs मिलेगा वही designs को कॉपी करके टाइलों में डाला हुआ है तो डिजन्स वाइज अगर मैं टाइलों की अडवन्टेजस के अगर मैं मैं बात करूंगा आप देख सकते हैं आपको वीडियो में भी दिखा रहा हूँ आज किचैन की एे में लगा सकते हैं जो पीजरल मारबल जीन्स आपको मिलेगा शेमe तो टाइलों में मिलता आप इसको इवान अगर आपको चाहती तो बातर में सबसे स्थाधा आज के इसमें बातर में इस उसरा डिजेन्स में इस बताऊंगा फ्रेंड्स तो आपको मार्बल पीजी वीटी में आपको बहुत सारे डिजेन्स आपको जो नाच्रल डाइना टाइप में मिलेगा आपको बुटोचिनो टाइप में आपको चाहिए अगर आपको कलकत्ता मार्बल करकर जो आपको वाइट कलर मे कि आपको मेखा सकते हो में कंपर हैं गर में मार्बल की बात करना तो मारबल को पड़ीचитель यह a तो में अगर इन कंपरिजन दिधर में तयाएं टै लों की अगर मैं बात करेंगा तो जो आपको मुलेगा आपको में आपको एक में मिलेगा आपको चार फिट बे चार फिट में मिले गा हको बड़े-बड़े स्ट्ट को चोटा है और आपको वहां पर मार्बल लोग देना है तो अगर आपको वेस्टेज कम नहीं चाहिए अगर तो फीट पर टूफीट का लगा सकते हो ताकि कुछ भी आपको वेस्टेज नहीं जाएगा या तो अगर आप समझे के में लगाना है तो समझेगा आपके according आपका बात्रूम में रेगा आपकाप कीचेंग आपका साइजास के हिसाब से टाइमलों में आप चूस कर सकते जो पात करूंगा मार्बल में तो उसमें आपको अलग अलग 222 में 224 में 800 में मिटर में ऐसे कुछ आता नहीं उनके स्टेंडर साइज में आपको जो मार्बल आपको मार्बल में मिलेगा थर्ड अगर मैं अद्वंटेज की या तो प्लस पॉइंट के अगर देखिए फिंट में करणा तो कोश्टिंग में होता है कि अगर डाइना टाइप का अगर आप मार्बल लेने जाओगे तो उसका कॉस्टिंग बहुत बढ़ जाता है में खास करगार आपका बजेट कम है और आपको मार्बली लगाने का बहुत जाधा आपको इच्छा है तो देखिए आप कलकर्ता मार्बल तो सत्तवारियों का जो मार्बल अगर इटलियन मार्बल लेने जाओगे तो आपको 500 रुपई से लेकर आपको हजार रुपई तक भी अलाग-अलाग अलाग मैंन से जो निकलते अलाग-अलाग ँपकॉलिटी उसमें प्रिंट के हिसाब से आपको मा तो फीट बेट वे टूफीट हाँ हाला कि टूफीट बेट फूर फीट का अगर मैं प्राइजिंग आज बात करूंगा तो उसका भी आपको 55 से लेकर साथ के भीच में अच्छे ब्रैंड में आपको मिलेगा तो अगर आपको एक बजेट कंसन है तो बिल्कुल आप एक पीज मर्ब्ल में मिलेगा वही आपको जो टाइलों में बहुत ही कम रेट में आल्मूस्ट सेवेंटिफॉइफ परसेंट कम है आपको जो डिसएं से आपको आपको मार्बल टाप के डिसेंग सापको पीजीवीटी में आपको टूफीट बेट तो फीट अलग-अलग साइजस में आपको मिल जाएगा तो तो कोई पॉलिश करने की ज़रूरत नहीं होता है आपको नॉर्मल ग्लॉस में आपको टाइल लेका लगा सकते हो लगाने के पाद उसको अलग सा कोई कुछ करना नहीं पड़ता है तो एक बारा कंटे के बाद आपको चाहिए नहीं तो आपको इमेडियेटल अगर घर में आपको इमेडियेटल एंट्री करना है तो आपका ऑफिस हो गया बहुत जगाब पर होता है कि उनको टाइम बहुत डूरेशन कम रहता है तो वहाँ पर आ इल्कुल आपको टाइम कंसुमिंग प्रोसेस रहेगा और इंस्टोलेशन प्रोसेस के अगर मैं बात करूंगा तो बहुत ही कम इसमें कम समय में आप रेडिटी उस बारह घंटे लगने के बारह घंटे के तुरंत बाद जो है आप टाइलों में क्या है आपको टाइलों को यूज करना शुरू कर सकते हो मैं बात करूंगा तो देखे टाइलों में आएसा कुछ भी ऐसा मैंटेनस जैसा कुछ होता नहीं है टाइले लगने के बाद अगेन आपको मिनिममम अगर में बता हमां तो 20-25-30 साल तक अगर आप प्रॉपर तरीके से मेंटेन करोगे तो उपर कर जो वाद होता है वह होता है तो क्या वह निकल जाता है किया काफी अज्से बता है तो यह और दीकर कंदी जाता है तो कभी भी आपे मत समझें कि उपर के लिए पॉइंट फैम में में तो वह दो साल चार साल के बाद हो गिसकर निकल जाएगा या तो प्रिंट पूरा निकल जाएगा ऐसा बिल्कुल होता नहीं है आप बिंदास कोई भी कंपनी का लेकिन कोशिश करिए कि पीजीवी प्रिफर करिए तो लाइफ कभी जैसे मैं ने बताए फ्रेंट्स आपको 20-25-30 साल तक आपको बिना कोई में तेनेंस सिर्फ क्लीनिंग करते रहेंगे तो उससे जाद आपको मेंटेनस के नापर कुछ खर्चा करने की जुरुत नहीं है सिर्फ क्लीनिंग करते रहेंगे तो अगर प्रापर मेंटेन करेंगे तो आपको अराम से 20-25-30 साल तक जो टाइले है आपको बिलकुल अराम से चलता रहेगा देखे फ्रेंट्स यह कुछ अद्वन्टेजस थे अगर आप टाइलों को अगर पीजवीटी टाइलों को खासकर आप कंपरेजन करेंगे अगर मार् ibaard कि अगर मैं बात करूंगा तो देखें उसका जो ब्यूटी है उसपैंग का क्वड़ी आपकोमिलेगा जो आwiąकी danny मिलेगा ने उसमें कोई जो मेंनचरिली मिलता है है होता नहीं क्योंकि आम लोग कुछ भी करेंगे तो देखें नैश्रल datasetव alors na nesak सब्सक्राइब करेंगे तो मार्बल में बहुती बेस्ट सुपरियर क्वालिटी का प्रिंट मिलेगा और सबसे बड़ी है वाव लुक आएगा अगर आपका बजेट है अगर आपको बजेट का कोई भी सब्सक्राइब करेंगे तो मैं बिल्कुल आपको मार्बल का ही सजेशन दूँगा डिजन वाइस अगर में मार्बल की बात करूंगा फ्रेंग्स वागें देखें नो डाउट मार्बल में आपको बेस्ट डिजन सापको मिल जाएगा इन कंपरीजन विद टाइल है क्योंकि ट उसको माइनिंग करते जब भी खुदा ही किया जाता है तो अलग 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 टाइप के मार्बल्स आपको मिलेगा जिसका फ्रेंट अगर आप देखोगे फ्रेंट उसमें रेंबो कलर्स मिलते आपको 7-8 कलर्स का आपको डिजन मिल जाएगा जो बिल्कुल जब आम लोग क अगर बहुत जादा गर्मी रहता है तो बिलकुल आप मार्बल को प्रिफर करिए क्योंकि मार्बल का water absorption capacity जो होता है बहुत ज़्यादा है बहुत ज्यादा ही इंदसेंस आपको मिनिममम अगर मैं बता हूंगा तो देखिए 5-5% से लेकर आपको 7-8% तक रहता है तो जो फ् एक फ्लूर को फ्लूर को थंडा रखना है आप ठंडे महवल में रहना जाते हो तो अगर आपको पसंदे तो विल्कुल आप मार्बल को out choice कर सकते हो गर हम हो जाखते हral यात है homogenous body रहता है मतलब आपको अगर 10 mm का 12 mm का 15 mm का जब भी अगर slabs आपको marble मिलेगा तो throw out the body जो टाइलों में ऐसा होता है ताइलों में सिर्फ लेयर होता है 1 mm का एक्षिली वह 0.5 mm से 1 mm के बीश में होता है marble के अगर में बात करको तो throw out the body आपको सेम जो आपको सर्फेस में कलर मिलेगा आप जब तक पूरा गिस्ते आप पॉलिशिंग करते जाओगे तो उतना ही अंदर तक आपको जो उपर के डिजैन अंदर तक आपको वही डिजैन सापको मिलता जाएगा जितना आप marble को polish करोगे उतना ही उसका grace उसका उतना ही उसका जो grace होगा उसका glossiness होगा उसका जो हम लोग बोलते हैं उतना ही उसका बढ़ना शुरू हो जाता है इसमें यह कुछ खास है कुछ points थे friends with respect तो अगर मैं plus point बताऊंगा तो अगर मैं limitations की बताऊंगा तो देखे लिमिटेशन वाइस क्या होता है friends के maintenance की अगर मैं मैं बात करूंगा comparison में टाइलों की टाइलों में कोई manager से बोला था बहुत ज़्यादा maintenance होता ने सिर्फ clean करोगे तो निकल जाता है लेकिन जब भी हम लोग कारवल को comparison करेंगे तो maintenance में बहुत बहुत करना पड़ता है कि लगाने के बाद उसको polishing किया जाता है उसके अंदर अगर cracks होते हो तो crack filler को उसको fill up किया जाता है उसके बाद आपको epoxy flooring जब आप करते हो क्योंकि waterization capacity जाधा होने की वजह से staining जो है अगर कुछ भी गिरता तो आपको करने के लिए epoxy flooring को आपको करना पड़ता है costing थोड़ा सा ही हो जाता है तो हरे की budget में बैठता नहीं है क्योंकि epoxy coating जो होते है बहुत ही costly होता है तो maintenance वाइस अगर आप बिल्कुल आप कर सकते हो budget वाइस अगर मैं बता हूंगा तो थोड़ा सा आपको costly लेगे इन विद रस्पेक्ट टू टाइलों के अगे आप खरीदी करने के लिए भी जाओगे मारबल को तु देखे मैंने जैसे बोला तो costing वाइस मारबल पर्चेस करना भी प्लस आपको installation प्रोसेस में भी आप comparison के लिए करेंगा तो अब्वेसली बहुत जादा ही हो जाता है जैसे मैंने बोला ता साढ़े 500 से लेकर आपको हजार की बीश में मिलेगा और जो कम इस लेशन कॉस्ट भी थोड़ा सब बढ़ जाता है लिमिटेशन अगर मैं तीसरा बताऊंगा तो देखेंगे मैंने जैसे बोला तो एक स्टैंडर साइज मिलेगा तो अगर आपको छोटा हो ले तो भी आपको जो स्लैब आते बड़ा एकी स्लैब आपको साइज में गाने तो आपको थड़ा सब ज्याधा जाने का बिलकुल आपको चांस मिलेगा अगर वीटि निकलने जाएंगे तो दिखिए उसमें होता क्या है कि motivate Sugan कि हो सकते हैं कि ना बी मिले वही अगर हम लोग कॉंटिटी वाइज अगर हम लोHigh rise नगर paradigm करेंगे तो पर में कर आपको 10 लाग 20 लाग जतना लास क्यों को चाहिए उतना लाक स्कारशाएं को बना कर आप सकते हो तो वाइस भी आपको थोड़ा सजो है आपको एक लिमिटेशन हम लोग बोल सकते हैं वित रिस्पेक्टो मारबल में और एक जो लिमिटेशन में मारबल के साथ बोल सकता हूं कि जब भी आप मारबल पर्चेस करने के लिए जाओगे तो जहां से भी आप लीजिए तो उसका कोई भी गयारेंटि वैरेंटी जैसा कोई भी दुकान दर जो भी डीलर जहां सब यह पर्चेस करोगे को आपको देगा नहीं देए जब भी नाचरल चीज मिलता है तो उसके ओपर कोई बीडिलर उसका कुछ गयारेंटि वैरेंटी दिने का तो चांस नहीं होता है अगर हम भें भी किलोग से बाइबाद करेंगे तुल इनको बीलकिल वीरेंटी मिलेगा बिलकुल गैरेंटी बिलेगा लागत अग्र तéma कि कहने पर और इंक कोई लेगा नहीं तो कोशिश करूंगा आने वाले दुने में और भी कुछ वीडियो बना के जो भी आपको मैं इन्फोर्मेशन दे सकता हूं देने के लिए बिल्कुल कोशिश करता रहूंगा